आपका स्वागत है दिन पर के तमाम खबरों के साथ दिन पर के साथ दो लोगों को और स्कूटी को पूरिसनी के अच्छाप्त नितरहा दवासी विद्धाल एंट्रस एक्जाम दोच और निस का हुआ जन विद्धाले के कुल सौसीट के लिए दाज भर के चारसो पचार साथ रुगे शामिल और विदान साथ चुनाओ के तियारी को लेकर भादे जनता पार्टी चुनाओ से पहले एक लाफ लोगों को आश्वार में शामिल करने का लिया संकल और अब खबर इस तरह से जमशेतु सड़क हाथ से मुर्टक महिस परशाद की मौत के बाद मौअबजे की मांग को लेकर मानगो संको साही के मौत के परिजन और वहाँ के बस्तिवासे जिले की अपयवत के काराले पहुचे इन्होंने उचित मुआपजा मृत्तक के परिजनों को देने की मांग उठाई है गौतलाभू की कल रात 9 बच के 30 मिनट पर मानगो ब्रेश पर डीजल लड़ता टैंकल अर निंद्रित होकर पलट किया था जसमें डीजल टैंकर की नीचे दपकर महिश प्रशाद की मौत हो गई थी महिश प्रशाद की मौत को लेकर भारत पैट्टूलियम से मुआपजा दिलवाने की मांग को लेकर मृत्तक के परिजन बस्ती वासी उपयत कार्याले पहुचे थे इस दोरान इन्होंने का कि मृत्तक पर भी उनका परिवाद निर्भर रहता है और उनके परिवाद जनों के साथ आये का कोई श्रोट नहीं था इस दारन इस सुचित मौपजा मिलना चाहिए टैंकर ने डैस करके उनको मार दिया औरह पुड़े परिवार के मृता बड़े परिवार को भारत पेट्रॉलियम क्यों से किसी भी परिवार रहो किसी आफिस में उनके परिवार को एक बेक्ति को नौकरी दिया जाए और उनको मदद किया जाए जिसे उस गरीब परिवार को रोड़ पना आना पड़े दर दर की उनके परिवार को बहटकना ना पड़े जिसे कि बहुत बड़ा उनका सहयोग और मदद होगी जमशेदपर के बाद बेड़ा थाना अंतगरत कीतर डीग वाला पट्टी से अवैसराब महुआ के साथ दो लोगों को गिरिफतार किया गया है इनके पास अवैद महुआ सराब के साथ एक स्कूटी को विजब्त कर लिया गया है गुट सुचना के अधार पर बाद बिड़ा पुलिस ने कारवाई करते वे मितले सियादो लालू कालंदी को गिरिफतार कर लिया पुलिस के अनसार लगता शिकायत मिल रही थी कि इनके दवार अवैद रूसर शेथ में महुआ सराब की बिक्रे धरले से की जारी थी इस दोरान पुलिस ने कारवाई करते वे अध महुआ सराब समित दोनों को गिरिफतार कर लिया है अब उस्ताज के बाद उसे जील बेशती है इसके सब पास एक एश्कूटर भी एश्कूटी भी बिरामत लिए जिसे ये ले जारे थी ये सप्लाइट अंदर जेवे जो अपने दावाई को करते है जमशेत नेतरहर्ट आवासी विद्याले इंट्रेंस एक्जाम दोचमनिस का एश्कूटर भी सिमुव जिले के शात्रों के लिए किया गया इस परिशा का एश्रन किया गया जिसमें पूरे जिले से लगबग 450 शात्र सामिल हुए है इस विद्याले में चात्रों को रहने और खाने के साथ आत्या धुनिक सिक्षा सरकार की दोर प्लब्त कराई जाती है उस्वासीटों के लिए परिशा की जा रही है नेतरहर्ट आवासी विद्याले इंट्रेंस एक्जाम 2019 का एक्जाम चल गा है जिसमें से पूरे इस सिभू के एप्रोक्स 430 स्टूडेंस एक्जाम दे रहे हैं जिसमें से हो सकता है कुछ बचे जो नहीं आ पाए हैं वो लोग अपसेंट है अधरवाइज स्टूडेंट एक्जाम दे रहे हैं ठीक है देखिए सरकार के तरफ से वहाँ पर सारी बहुत सारी फसलिटीज दी जा रही हैं जित लॉजिंग फूडिंग लॉजिंग फूडिंग से लेके एक्सपर्टीजर से उन लोगों को पढ़ाया जाता है और और औरल में से सो बच्चे का ही सेलेक्शन होता है वहाँ पर जो सारे डिस्टिक में अभी एक्जाम चल रहे हैं सब डिस्टिक में उसके चल रहे हैं तो इन सब डिस्टिक का सो बच्चे ही सिलेक्ट करके हम लोग लेते हैं यह इसका के टेरिया यहां पर फिक्स नहीं है क्योंकि इस चिंभूम से जो सो बच्चे कटप के अंदर आ जाएंगे उन सब को ले लिया जाएगा भारते जंता पार्टी विदानसवा चुनाव के तैयारी में जुड़ गई है इदर चुनाव में सबसे पहले एक लाख लोगों को अपनी पार्टी में जोने का लक्ष रखा गया था इदर सदस्ते आभिहान के शिरुवात को लेकर आज बिस्टुपूर के तुलसी भवने बैटक की गई बैटक में बोधिस्तर के कारकरताओं को कैसे मजबूत किया जाए और नई वोट्रो को अपने साथ कैसे चोड़ा जाए युवाव को चाधा से चाधा अपने साथ चोड़ कर भारते जन्रता पार्टी का सदस कैसे बना जाए इसको लेकर विचार भी मश किया गया पैटक में मुख्यातीती के रूप में जिरे के सांसत विदुत्वरन में तो पस्तित रहे इन्होंने संगठन के मशबूती को लेकर कई दिसा निदेशों कारकरताओं को दिये गए वैसे पार्टी छे चुलाए से सदस्ता अभ्यान के शिर्वात करेगी पूरे जरे में एक लाग से नए सदस बनाने का लक्ष तैय किया गया संगठन पर्व सदस्ता अभ्यान के तहट आज भारती जनता पार्टी जमशेतपूर महानगर के मंदल अध्यक सदस्ता प्रभारी दिलापता अधिकारी और पार्टी के वरिश नेकाओं की बैठक चल रही है इसमें अपने लोक्तिय सांसाद आदर्णी लिद्वार्ण महातो जी और राजी के मंत्री आदर्णी सर्यूराई जी कुछ समय बात पधारने वाले हैं हम सभी लोग आज संगठन को मजबूत करने के दिश्टि कौन से जो 6 जुलाई को पार्टी का रास्टी अभियान सुरुवात होगा हम लोगोंने एक लक्ष मिरधारित किया है कि एक लाख नए सदस से बनाने हैं प्रतेख भवन पर प्रतेख समाजिक समीकरन को साधते हुए अपने पार्टी को मजबूत करने के दिश्टि कौन से हम सभी लोग आज रननीती बना रहे हैं और 6 जुलाई से हम सभी लोग अभ्यान के शुरुआत करेंगा जो 11 अगस तक चलने वाले हैं इसमें हम सभी लोग मिलकर अपने एक लख नए सदस को जोड़ेगा और इधर हम आपको बताया जमशेदपर के साक्षे थाना अंतगत मान को बस टैन गुर्चकर के समय पे एक डीजल टैंकर और निंत्रितों का पलट गया जिसमें दब कर एक महिला समय दो की मौके पर ही मौत हो गई जबकि टैंकर के चालक और खलासी समय चाल लोग गंबी रुप से घाल हो गया इधर स्थानी लोगों को काफी मसकत के बाद टैंकर में दबी चालक और खलासी को बाहर निकाले गया और अस्पताल पेचवाया गया एक घंड तक लोग रहतर बचा में चूट रहे लेकिन प्रशासन की और से किसी तरह की मदद नहीं मिले से लोगों में नाराजगी देखी गई यहीं टाटा स्टिल की दमकल गाड़ी पहुशने के बाद रैस्क्यू ऑपरेशन सुरू किया गया इदर टैंकर से सिरक कर पूरा डिजल सड़ पर बिखर गया था जिसकी बास्तिती और फ्यावर सी हो गई इदर प्रशासन को सड़क खाली कराने में काफी मसकत करने पड़ी साथ एंडी आराफ के टीम को बुलाया गया इदर घटना के सोच नम बिलती ही जिले के SSP समय दस दस थाना प्रभारों ने कैंपनी करते वे रेस्क्यू टीम के साथ देर रात तक जमे रहे पूरे रेस्क्यू आपरेशन की मोनिटरिंग SSP ने खुद किया सभी खालों को एमजर उस्ताल ले जाए गया चान दो खालों की मौत हो गई इदर इस दोरान शेहर से बाहर जाने वाली यात्री गार्यों के परिचान पूरी तल से रोक लगा दी गई वैसे जमशेतु पुलिस हो इस्ताने लोगों के सूजबूस से बड़ा हासा ठल गया है यह लगबग साड़े नो पौने दस बजे के आसपास में यह जो डीजल से भरा हुआ जो टैंकर है वो मांगो चौक पर ड्राइवर की लापरवाही के कारण और तेजी से चलाने के कारण से मुड़ते समय यह पलट गया था इसके पलटने के कारण जो आसपास में रहगीर चल रहे थे उनमें से चार लोग इसके नीचे दब गए थे इसमें टोटल दो लोगों की डैथ हुई है इस घटना में दूर घटना से बाकी तीन-चार लोग है जो घायल है लेकिन वो ठीक है इसमें जैसे ही खबर मिली है तुरंत जो डिस्टिक्ट एड्मिनिस्टेशन है जमशेत्पुर पुलिस के सारे लोग आए सारे आफीसर्स और हम लोगों ने यहां लोगों को यहां से दूर हटाय है चUNGकि जोलनसी फ्यूल है डीजल है और लोग नजबीक में जा रहे थे डीजल लेने के लिए और लोगों को बचाने के करम में सबस्टेशने को घटाये गया उसके बाद लगवगए गण्टे तक काफी बड़ाज चाम यहां पर लग गया था, उसको जो हमारे आफीसर से उन लोगों ने किलियर करवाया, क्यो आटी हम लोगों ने बुलाई और उसके बाद में क्रियन बुला करके और इसको हटाये गया है, इसमें फायर बिर्गेड को हम लोगों ने यूज किया, अपनी फायर बिर्गेड में डेथ हुई है, और बाकी 3-4 लोग जो घायल है वो ठीक हैं, और इसको हम लोग हटा देंगे अभी और उसके बाद में जो अगरिम करवाई हो की जाई है, यह हम लोग जाज करेंगे, वो हस्पिटल में है, वहाँ भी ऑफिसर से और उनकी टीम लगी हुई है, पहले प् कि लोग घायल है, बाकी ठीक है, वो डिटेल हम लोग लेंगे, इन्वेस्टिकेशन को, हम बाइक से जार थे, अब कहां गिरे भी हमगी आदनी अभी है, पुलिस पर गिरे, कि उस पर गिरे भी आदनी है, यहाँ पर होसा है, यहाँ पर होसा है, जी साब, कैसा पता नहीं है कुछ पता नहीं है कहां क्या हुआ नहीं हुआ एकदम पता ही नहीं है पोटका थाना शेतर की हाता में खाईवा अन्यन्तित होकर एक सब्जी दुकान में खुझ गया हालाकि इस घटना से कोई बड़ी हतासत नहीं हुई फिलहाल हाईवा को हटा दिया गया है और वही सबजी दुकानदार ने कहा कि सूचना मिली थी कि अचाने कि एक हाईवा हमारे दुकान में खुजगया और सबजी का काफी नुकसान हुआ है पूर्वे सिम्म जिले के कवाली था शेतर की एक युवाक के अगर प्रतारित करने का मामला प्रकास में है यहाँ युवाक ने वर्सो तक युवति का सारे इशोसन किया जिसके बाद शादी कन से इंकार कर दिया प्रता ने मानवधिका संगचन के साथ मिलकर अपने लिए नियाय की मांग जिले के असेस्प से की है बताया जाते है कि युवाक का ना गोवित करनकार है और इस युवाक के साथ काफी वर्सो तक उसका प्रेम संबंद रहा इस दोरान युवाक के द्वार युवति का सारी शोशन किया गया था और जब युवति ने शादी करने की बात दे कहीं तो युवाक से कहीं तो शादी से इंकार कर दिया युवाक के दोरा जमीन और पैसों की मांग युवति और उनके परिजनों से की जा रही है इस पर बिर्ट युवति ने महिला थाने में शिकायत दर्श करवाई है लेकिन वहां से उन्हें निरास हाथ का आना पड़ा जिसके बाद मानवदिकास संगतन के साथ मिलकर युव और आज जब ये उससे साधी करने के लिए बोल रही है तो ये साधी करने के लिए तयार नहीं है ये अब वो दुस्रे लड़की के साधी करना चाह रहा है इस और इसके अभी इसको बोल रहा है कि अपने जमीन लिखो पैसा के लिए इस सारे चीज अभी इससे मांग कर रहा लेकिन मेला थाना इन लोग को बलगला करके भेज दिया फिर इन लोग सारे तरफ से ठाक करके फिर हमारे पास Assembly of Human Rights के पास पहुंची और हम लोग इनकी मदद करने के लिए पहुंचे हैं आज हम लोग सारे लोग कोई इस तरफ ध्यान जादातर देना है जमशेदपर के बिस्टरपर शेदर का सौंदरे करन जिसको कमपनी के द्वारे किया जा रहा है भीड़ी वाले इलाके में ट्राफिक नियंदरन के लिए गुल चक्र बनाया जा रहे है और जैनता के सुविधा के लिए एक निश्वल पार्किंग का निर्मान करवाए गया है शानिवार के विद्वत रूप से पार्किंग का उध्गाज अन गन्मान अतित्यों के द्वार किया गया वैसे अनुवन तोर पर विस्ट्रीबर बजार इलाके में दो पाईया पार्किंग एक बड़ी समस्य उत्पन होती थी जिसको देखते वे इस पार्किंग का निवान कराया गया है इसे बजार में जाम किसी से निशात मिलेगा उत्गाटन कायरकर में जमसेदपर किसरी असपी ब्रहात कुमार जिसको प्रबंदक केमडी तरुन डांगा समेत कई गन्मान अतिती मौचूद थे जिसे बजार में आनवाय लोगों को काफी सहुलियत मिली है वहीं जिससे शेतर की खुब सूर्थी में चार चांद लगेगी और लोगों को घूमने का मज़ा भी मिलेगा बाच चित्यक्रम में जिसको प्रबंदक केमडी तरुन डांगा ने कहा कि इस इलाके में लोगों की सुर्दा को बढ़ाने और ट्राफिक को नियंतरन में रखने किये ही तुम तमाम व्यवस्ताई की जारी है और इससे हमारा सहर अत्या धुनिक शेहरों की शेनी में शामिल होने में मदद मिलेगी जो गोल्चकर में जैम्स रहते हैं उसका चेंज हूआ है जो कहा जाता है जो सुना जा रहा है कि उसे ट्राफिक मूव्मेंट में काफी सहलियत हुई है और इसी तरह जो पार्किंग की जो समस्याए है उसको भी सुलजाना है तो आज जो टूवील अपार्किंग का इनाउगरेशन हुआ उसके उसी तहत में है और साथ में जो विष्टूपूर में शॉपिंग करने आते हैं जो शॉपिंग एक्सपिरियंस के तौर पर विष्टूपूर पब्लिक स्क्वेर का कि शहर में जिस भी जगह में हो डिवेलप्मेंट एन सौंदर करन किया जाए तो उसी संदर में यह एक और कड़ी है जमशेत्व जिला मुख्याले के समक्ष अखिल भारते आदिवासी महसवा कुलहान पिकाय की द्वारा एक दिवस्य धना दिया गया साती बीस सुत्री मांग पत्र राज के महमाई मिराशपाल के नाम जिले के उपयत को सब गया है इस दौरान मुख्य रूप से इनके द्वारा जमशेत्व पूर्वीवा पर्शी मिदान स्वासीट को पाच्छिवे अनुसुजी के तहत आरक्षित खोशित करने की मांग चाय गई है इस दौरान इन्होंने का कि कुणाव शेत्र प्राकतिक संसाधनों से भरी हुई है और कंपनी और खदानों के नाम पर यहां के मुलवासियों को स्थापित किया गया है यहां के मुलवासिय अपने अधिकार को धीरे धीरे खोते जा रहे है जिससे उनका जीवन इस तर लगता नीचे चा रहा है इन्होंने का आके राजनीती में मुलवासियों के अधिकार को सुनेशित करने ही तुने दोनों सीटों पारेक्षन दिये जाने की मांग चाह देए है दिमना बान हुआ, पूजु बान हुआ, आइडा हुआ, डाटा लीज हुआ, आपका येरपोड हुआ, आपका नौमुंडी खादान हुआ, जितना पसिजुम में खादान हुआ, रूंगडा मायन्स हुआ, इवन की रेलिवे परिजजना, इनल परिजजना से यहां लखो अपनी जमिन से बेदखल हो चुके हैं, ऐसा नहों कि जमिन से बेदखल हो जाएंगे, अर्थिक से बेदखल हो जाएंगे, रंगितिक से बेदखल हो जाएंगे, और महामायम से रिक्वेस्ट किया है कि पाचिनिसी की सित्रे में जो उलंगन हुआ है, उन पर ध्यान में चालिज में अखिल भारती विद्यारती परिशा समर्थी चात्रों ने उल्लाइन यूजी फर्स्ट सेमिस्टर के नामांकरन तीती को बढ़ानी को लेकर कुलान विश्विद्याले के कुलपती मौर्दिया को प्रचार्या की माध्यम से ग्यापन सौपा। कुलान विश्विद्याले के कुलपती से की गई है। इस समद में इन्होंने एक ग्यापन कुलपती के नाम LBSM कॉलेज के प्रचारे की माधम से सौपा है और मांग की है कि जल से जल उनकी मांगों को पूरा किया जाए। कुलपती मौधय को जापन सौपे है जिसमें यूजी की डेट को बढ़ाने को लेकर जापन दिया गया है। तो आज के लिए बस इतना ही आपनेरी मारे साथ नमश्कार।